अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम Reader Theatre के बारे में पढ़ेंगे कि वो छोटे बच्चों की क्लास में कैसे दिखेगा। जैसे कि हम कंटिन्यू कर ही रहे हैं, जिन्हें हम प्री स्कूल कहते हैं या अर्ली ईयर सेटिंग कहते हैं। तो let's see कि एक अर्ली ईयर का टीचर जो है या प्री स्कूल का टीचर जो है वो Reader Theatre को अपनी क्लासरूम में कितनी वैरायटी से इस्तेमाल कर सकता है, कितनी क्रिएटिवली इस्तेमाल कर सकता है और बच्चों की लिटरेसी स्किल डेवलप करने में कैसे मदद कर सकता है। सो, uh, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है Reader Theatre के अंदर कि Reader Theatre it is kind of a similar like जिसके अंदर हम कोरल रीडिंग करते हैं, जिसमें कोरस के अंदर तमाम बच्चे एक पोएम इकट्ठे पढ़ते हैं। सो Reader Theatre के अंदर भी it is a very very important possibility जो कि हो सकती है। वो प्री स्कूलर जो नहीं पढ़ सकते या अभी उनको पढ़ने नहीं आता प्रिंटेड स्क्रिप्ट से, आ, वो ऐसे थिएटर में पार्टिसिपेंट पार्टिसिपेट कर सकते हैं जहाँ पे सारे बच्चे मिलके अगर कोई पोएम पढ़ रहे हैं तो उस पोएम को याद करें और म्यूज़िक में कोरस के अंदर उसको पढ़ें। डेफिनेटली उससे पहले वो बहुत ढेर सारी प्रैक्टिस भी करते हैं with the help of a teacher. So uh, ये भी हो सकता है कि मोस्ट ऑफ द मटेरियल जो आप कहानी चूज़ कर रहे हैं वो टीचर ही रीड आउट करे और बच्चे उसके ऊपर से परफॉर्म करें, या उसके अंदर से सिर्फ कुछ एक वर्ड्स हैं जो रिपीट हो रहे हैं उनको बार बार रीड आउट करें, या वो रिपीटिंग वर्ड्स को सिर्फ पढ़ें, या वो सिर्फ पैसेजेस पढ़ें जो या सिंपल सेंटेंसेस पढ़ें जो आप उनको प्रॉम्प्ट कार्ड पे दिखा रहे होंगे। अब आपकी टर्न है, मैंने कहानी पढ़ ली, नाउ से दिस सेंटेंस। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि जब एज अ टीचर आप बच्चों के लिए कोई कहानी चूज़ करने जा रहे होते हैं तो आप ये देखें कि वो कहानी बच्चों के इंटरेस्ट से रिलेटेड हो, चाहे वो फोक टेल्स हो, चाहे फेरीज हो, फेरी टेल्स हो, चाहे वो कोई एक साइंटिफिक रियलिस्टिक कहानी हो या जो भी बच्चों के इंटरेस्ट से रिलेटेड, अगर वो फिक्शन भी है, it should trigger child's interest, that's the most important thing. वो बच्चों को सूटेबल होनी चाहिए। टीचर जो है वैरायटी ऑफ ऑप्शन जैसे कि वो यूज़ कर रहा है आ, जिसके थ्रू स्टूडेंट कंफर्टेबल हों Reader Theatre में परफॉर्म करने के लिए। अब वैरायटी ऑफ स्ट्रैटेजीज क्या हो सकती हैं? मिसाल के तौर पे टीचर्स जो हैं प्रॉम्प्ट कार्ड्स भी बना सकते हैं जिस पे ऑलरेडी कोई सेंटेंसेस या वर्ड्स लिखे हों, वो जब दिखाए जाएँ तो बच्चे को याद आ जाए कि मैंने क्या बोलना है। आप बच्चों के लिए बड़ी बुक्स ली जा सकती हैं या आपका जो स्क्रिप्ट है वो बड़ा प्रिंट किया जा सकता है, आप बड़े बड़े कार्ड्स पे चिपकाया जा सकता है, क्योंकि ऑफ कोर्स छोटे बच्चों के साथ जो भी कहानियाँ हैं उनमें डायलॉग्स तो बहुत ही कम होंगे और सेंटेंसेस बहुत सिंपल होंगे ताकि बच्चे आसानी से पढ़ सकें। इकोइंग या रिपीटिशंस हो सकती है, मेमोराइजेशन हो सकती है, बच्चों को याद करवाया जा सकती हैं वो डायलॉग्स या वो नज़में और बच्चे जो हैं उसको आगे परफॉर्म कर सकते हैं। प्रॉप्स हो सकते हैं और आप पपेट्स को भी यूज़ कर सकते हैं Reader Theatre के अंदर, स्पेशली जब आप Early Childhood की सेटिंग में हैं और उसमें एक प्रॉपर थिएटर बना सकते हैं जिसमें चाइल्ड और पपेट इकट्ठे परफॉर्म कर रहे हों।
चाइल्ड बोल रहा हो और ऐसे लग रहा हो कि पपेट बोल रहा है। उसके अलावा चिल्ड्रन जैसे जैसे आ, बच्चों की एज बढ़ती चली जाती है, बच्चे खुद ब खुद ही रिस्पॉन्सिबल होते चले जाते हैं और उनका रोल बढ़ता चला जाता है और टीचर का रोल रीडर थिएटर में कम होता चला जाता है। आ, बच्चे जैसे जैसे बढ़ते हैं डेफिनेटली वो फुल टेक्स्ट भी जो है सामने आके प्रॉपरली रीड आउट कर सकते हैं, अच्छे एक्सप्रेशन के साथ, अच्छे उतार चढ़ाव के साथ। पर्पस रीडर थिएटर का ये है कि हम छोटे बच्चों को एक परफॉर्मिंग अपॉर्चुनिटी दें जिसके थ्रू उनकी लिटरेसी स्किल्स जो हैं उसकी फाउंडेशन बिछ सके, वो कॉन्फिडेंस से सामने आ सकें और लिटरेसी स्किल को वो जॉयफुली सीख सकें और परफॉर्म कर सकें।